Success Warrior channel में एक बार पुनः आपका स्वागत है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में होने वाले पंचायती चुनाव का त्रिस्तरीय आरक्षण कैसा होगा इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है और आपके लिए है, यदि आप प्रधानी लड़ रहे हैं तो भी आपको यह जानना आवश्यक है, यदि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी यह जानना आवश्यक है, यदि आप यूपी के ग्राम पंचायत सदस्य के वोटर हैं, ग्राम पंचायत के वोटर हैं तो भी यह जानना आवश्यक है। जी हाँ, देखिए रा, राज्यों में आरक्षण की गणना कैसे की जाएगी, तो यह कह रहा है कि राज्य स्तर पंचायत चुनाव पंचायतों में अनुसूचित जनजातियों, अनुसूचित जातियों, पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षित किए जाने वाले प्रधानों के पदों की संख्या संगणना उत्तर प्रदेश पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ग्यारह क के उपबंधों के अनुसार राज्य की उनकी जनसंख्या का कुल जनसंख्या अनुपात में किया जाएगा। तो आपके लिए यानी कि जो उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है, इसकी बात ये कर रहा है, उसी के अनु, अनुसार आप उत्तर प्रदेश में आरक्षण की व्यवस्था पंचायती राज चुनाव में की जाएगी। अब आइए देखते हैं क्या है। 27 परसेंट अनुमन्य है कि पिछड़े वर्गों के लिए 27 प्रतिशत आरक्षित किए जाने की दशा में आरक्षित किए जाने वाले प्रधानों के पदों की संगणना में मात्र भागफल के पूर्णांक को ही संज्ञान में लिया जाएगा, शेष संज्ञान में नहीं लिया जाएगा। यानी जो भागफल आएगा वही लिया जाएगा, जो शेष आएगा उसको काउंट नहीं किया जाएगा 27 परसेंट से भाग देने पर। ओके सर, यानी कि अगर मान लीजिए एक कुछ यानी कि कहने का तात्पर्य यह है, यहाँ पर बता रहा है, आप ध्यान से सुन लीजिए, यदि भाज्य भाजक से पूर्णतः विभाजित न हो, कुछ शेष बचता बचता हो तो भागफल में एक बढ़ जाएगा, बस यही हो सकता है। तो आप देखिए वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल पाँच अट्ठावन हजार एक सौ उनचास पंच ग्राम पंचायत हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए भी, आपकी जानकारी के लिए भी। अंठावन हजार एक सौ चौरानवे टोटल ग्राम पंचायतें हैं। अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या प्रदेश की जनसंख्या का दशमलव जीरो दशमलव पाँच छः सात सात प्रतिशत है। अतः प्रदेश के प्रधानों की संख्या, अतः प्रदेश में प्रधानों के पदों की कुल संख्या का दशमलव जीरो दशमलव पाँच छः सात सात पद हैं, अर्थात तीन सौ तीस पद अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित होगी। इसी प्रकार प्रदेश में इसी प्रकार प्रदेश में अनुसूचित जाति की जनसंख्या, यानी अब एसटी की बात, एससी की बात हो रही है, बीस दशमलव छः नौ आठ दो प्रतिशत है। ये एससी की बात की गई है और ये जो संख्या, यह जो जो संख्या है यह एसटी की संख्या है। एससी के बारे में कहा जा रहा है बीस दशमलव छः नौ आठ दो प्रतिशत है, अतः प्रधान के कुल पदों की प्रतिशत भी इनका होगा बीस दशमलव छः नौ आठ दो प्रतिशत, अर्थात कि बा एक बारह हजार पैंतालीस पद एससी के लिए आरक्षित है। बारह हजार पैंतालीस पद एससी के लिए आरक्षित है। अब हम लोग बात करते हैं आपके ओबीसी की, 27% है जो 15,712 बनता है। 27% ओबीसी हैं जो 15,712 बन-, बनता है टोटल इनकी संख्या। और फिर कहा जा रहा है कि जो अब देखिए यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अनुसूचित जातियां यानी कि एसटी, अनुसूचित जातियों तथा पिछड़े वर्गों के स्त्रियों के लिए आरक्षित पदों को भी सम्मिलित करते हुए कुल सदस्य का एक तिहाई पद स्त्रियों के लिए यानी 33% पद जो है स्त्रियों के लिए रहेगा। यहाँ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आप इसका पिक ले लें। अनुसूचित जनजाति का है 330 सीट, अनुसूचित जा-, जाति का सीट है 12,045 और पिछड़ी जाति का सीट है 15,712। इससे जो शेष बचेगा वह सब मतलब कि सामान्य की स-, जनरल की सीट होगी। अतः मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पूरा समझ में आया होगा। धन्यवाद, नमस्कार।